बात अस्ट्रेलिया की करें तो जी टी इए बहुत ही खास टॉपिक और बहुत बड़ा सवाल रहता है स्टूडेंट्स में क्योंकि हम जितनी भी वीडियो लेकर आते हैं उसमें जी टी को लेकर बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि बहुत टाइम हो गया जी टी क्लियर नहीं हो पर आज हम आपको जो बात करने जा रहे हैं जो बताना चाहरे हैं इस वीडियो के जरीए के ऑस्ट्रेलिया जी टी एक हफ़ते में क्लियर हो सकती है कैसे पूरा प्रोसेस आपको जरूर समझाएंगे स्वागत है आपका मैं हूं हर जोदकौर और ऑस्ट्रेलिया स्टडी व बात की है अपने आप में बड़ा सवाल स्टूडेंट्स के मन में जरूर रहता है कि जी टी क्लियर होने में आखिर टाइम क्यों जादा लगता है और आप जैसे कह रहे हैं कि नैविगेटर ओवर सीज के जी टी एक हफ़ते में आप क्लियर करवा सकते हैं यह कैसा प्रोसेस हैं कि अगर आप all over world देखें साइबर सेक्योर्टी वालों के artificial intelligence वालों की काफी requirement है और कुछ यूनिवर्स्टी जो हैं उनकी जी टी थोड़ा सा comparatively उतनी hard नहीं है hard means कि वो सारा चक कर रहे हैं बच्चे को हर document उसका सब ठीक होना चाहिए लेकिन leniency कहां है कि आप आप कुछ यूनिवर्स्टियां कहते हैं कि जो आप फीस पे कर रहे हैं उसके भी हमें प्रूफ तो थ्री मन्स ओल्ड है तो बच्चा कहते हैं कि मेरे पास 16 लाक रुपिया लिविंग एक्सपेंसरी 15 लाक रुपिया चोवीश 24,500 कितना है तो यह जो है हमारे पास ओल्ड है एंड 2,000 डॉलर एयर फियर तो इनको मिलाएं तो अगर आज की कल्कुलेशन करो 15,16 लाक के आसपास आता है वो उनके पास पुराना है लेकिन फीस वो फ्रेश डाल सकते हैं लेकिन यूनिवर्स्टियां एक्सेप्ट नहीं करती हैं काफी सारी यूनिवर्स्टियां कहती है वो आप पुराना दिखाओ तो यहां कुछ लेनियंसी यह आ जाती है कि बच्चा वन एयर की फीस अपनी दिखा दे जो उसके अकाउंट में है और लिविंग एक्सपेंसेज पुराने हैं क्योंकि यूनिवर्स्टिय में फीस चली गई कन्फरमेशन आफ एंडूल्मेंट यूनिवर्स्टिय से आने लेकिन फीस पे करने से पहले जीटी अप्रूफ कराना है तो आपके लिविंग एक्सपेंसेज या एजुकेशन लोन जो भी है वो 15-16 लाग पुराना हो फीस आप नहीं डाल सकते हैं लेकिन इंकम से कोई कंप का हो सकता है तो 57 लाग का आप वो एड कर सकते हो तो आपकी इंकम अच्छी हो जाती है 50 लाग के एराउंड अगर इंकम हो जाती है और बेटर हो जाता है तो लेकिन परसंटेज आपकी 60 परसंट में फोर सब्जेक्ट्स में जीटी में आपका अकेडमिक भी आएगा आपके financials भी आएंगे आपका IELTS score भी आएगा उन सब को मिला कि आपकी एक genuine entry होती है genuine temporary entry जीटी जिसको बोला जाता है अब आपके 60% non-medical के student के जो होना चाहिए best 4 में IELTS 6.5 not less than 6 funding मैंने आपको बताई दिये कि one year का आपका जो है fees वो चाहिए आपकी अभी जमा हुई हो डसेंट लेकिन living expenses आपके old होने चाहिए या education loan के तुरू आप कर सकते हो तो यह मिला के complete GT process हो गया है वो हम आपका clear करवा देते हैं और आपका जब clear हो जाता है फिर आपको university fees pay करने के लिए बोलती है fees pay करने के बाद आपके पास COE आती है confirmation of enrollment उसके बाद आप embassy में अपनी file lodge कर सकते हैं file lodge करने के बाद आज कल visa result जल्दी ही आ रहा है और यह जी ठीक है तो मैं यहाँ पर एक सवाल मैं यह जरूर करना चाहूंगी जिन students के अक्सर यह सवाल रहते हैं कि बहुत time हो गया कर भी अगर आपने पुराने funds दिखाए हैं एक साल पहले का भी source मांग रही है कुछ यूनिवर्स्टियां तो वो delay बहुत चल रहा है उसकारण जीटी में या student जो parents हैं उनकी income कम है या कई सारी यूनिवर्स्टियां बुटीक की income नहीं accept कर रहे हैं या agriculture income नहीं accept कर रहे हैं तो हर यूनिवर्स्टिय का अपना है अगर मान लीजिए agriculture यूनिवर्सटिया अब ऐसे consultant हमें बता होना चाहिए कौन सी यूनिवर्स्टिय क्या accept कर रहे है अगरिकल्चर इंकम के लिए आपकी ITR accept नहीं हो रही तो आप तिसीलदार से income certificate भी लेके रखो क्योंकि ITR में तो आप जितनी मर्जे income declare कर दो लेकिन उसका proof है कि नहीं है वो बहुत जरूरी हो जाता है पहले तो वो कहते थे आपके पास ITR होनी चाहिए लेकिन अब ITR आई तो उनको लगा ITR तो हर कोई आठ लाग दस लाग भी है क्योंकि से income proof लेके दो कि वाके में आपकी इतनी income है फिर उसकी ITR आप भनवाओ तो ये कुछ papers जो होते हैं वो बहुत जरूरी होते हैं पहले खाली MSME का वो अगर किसी की industry दिखाई ये accept कर लेते थे अब उसके साथ GST नंबर भी मांग लेते हैं तो university to university GT depend करती है तो as a consultant हमें पता ह होना चाहिए कि कौन सी university में GT निकल सकती है किस में GT ज्यादा tough है अब कई पर क्या होता कि GT ज्यादा tough होने से clear होते होते बच्चे का gap create हो जाता है और one year से ज्यादा gap Australia लेते ही नहीं है फिर उसके बाद वो apply ही निकर पाता है जी बिलकुल वही मैं जरूर इसलिए कहना चाह कर सकते हैं आप सभी जानते हैं तो अच्छी और माहिर सला चाहिए तो जरूर जो number display है इस पर call करके भी आप जरूर navigators overseas की team से जोड सकते हैं मैं को मिलना चाहते हैं तो आप जरूर navigators overseas के office visit करें अपने documents भी अपने साथ जरूर लेकर आए ताकि assessment की जाए सही options और सही process आप को guide किया जा सके बहुत बहुत थैंक्स मैम आज आपने GT को लेकर काफी सारे points जो है students को clear किये हैं आगे भी इसी तरह से हम और informative वीडियो लेकर आते रहेंगे फिल हाल के लिए हमें दीजिए इजाज़त thank you so much thank you